मतलब बुद्धि योग ज्यादा लगता है, दो दिन पहले से तैयारी करते हैं, ऐसा होता है। और अगर एक महीने के लिए जाना है तो शायद पंद्रह दिन से थोड़ी थोड़ी चीजें रखते जाएंगे, तैयारी करेंगे। और अगर एक साल के लिए जाना है तो और ज्यादा। और अगर परमानेंट यहाँ छोड़ना है और वहां जाना है तो बुद्धि योग फिर कैसा होता है, फिर कितने समय से तैयारी चल रही होती है। और प्लस अगर ये पता हो कि कभी भी परमानेंट जाना पड़े, <laughs> जल्दी तो है ही है, लेकिन उसमें भी टाइम पीरियड है, पंद्रह दिन में एनी टाइम, तो क्या होगा, पूरे पंद्रह दिन में पहले ही हम तैयार होते हैं, क्योंकि एनी टाइम है। एनी टाइम ये बहुत बड़ा ये एवर रेडी का पार्ट है। तो अब क्या करना है, परम धाम परमानेंट जाना है। मतलब ये बुद्धि योग, ये बुद्धि अभी चलेगी नहीं। तो चलो बाबा के इसके लिए आज क्या क्या महावाक्य बाबा ने उच्चारे। इक्कीस पाँच, मीठे बच्चे सदैव याद रखो, बहुत गई थोड़ी रही। और आगे है थोड़ी में पुन, आधी में पुनः आध। हम्म, फिर ऐसा ही कुछ है ना, बहुत गई थोड़ी रही, थो आधी में पुनियाद, फिर करेगो कब, ऐसे कुछ है। अब तो घर चलना है, इस छीछी शरीर और दुनिया को भूल जाना है। अच्छा प्रश्न है, कौन सा नशा निरंतर रहे तो स्थिति बड़ी फर्स्ट क्लास होगी? कौन का शिकार अगर ये नशा रहे, मतलब हम मल, निरंतर नशा रहे कि मिरुआ मौत मलू का शिकार, ये स्टोरी है ना पूरी। हम मलुक फरिश्ता बन अपने माशुक के साथ, मलुक मतलब फरिश्ता, अपने मा, इधर मिरुआ मौत है, इधर मर रहे हैं जो आत्माएं, उनके लिए प्रॉब्लम है। और और हम उनमें से हम भी शरीर छोड़ रहे, लेकिन मलुक फरिश्ता बन अपने माशुक के साथ घर जाएंगे। तो वो मलुक का शिकार अपने फरिश्ते के साथ, माशुक के साथ हम हम फरिश्ता बन वो शिकारी के साथ चले जाएंगे।
बाकी सब खलास होना, अब हम इस पुरानी खाल को छोड़ नहीं लेंगे। ये ज्ञान सारा दिन बुद्धि में टपकता रहे तो अपार खुशी होगी, स्थिति फर्स्ट क्लास बन जाएगी। शरीर में कुछ ना कुछ इश्यूज हर कोई का चल ही रहा है, तो बार बार ये संकल्प रहे कि देखो अब ये छोड़ना है, छोड़ना है। सुंदर सा ड्रेस सामने रखो, शरीर रूपी ड्रेस ये पहनना है, तो क्या हो जाएगा, बहुत खुशी होगी। अच्छा गीत है, ये कौन आया आज सवेरे सवेरे। कौन आया आज सवेरे सवेरे भाई? सवेरे सवेरे कौन आ जाता है हमारे पास?
बाबा आते हैं।
हम्म, आप कहाँ थे इतने जल्दी बोलता हूँ?
ये कौन आज आया सवेरे सवेरे, ये कौन आज आया सवेरे सवेरे के दिल चौंक उठा सवेरे सवेरे, कि कौन आज आया सवेरे सवेरे कि दिल चौंक उठा सवेरे सवेरे। कहा रूप ने चांद है चौदहवीं का, कहा रूप ने चांद है चौदहवीं का, मगर चांद कैसा सवेरे सवेरे, मगर चांद कैसा सवेरे सवेरे। आंखों में जादू बातों में शोला, आंखों में जादू बातों में शोला, किया कैसा चर्चा सवेरे सवेरे। आंखों में जादू बातों में शोला, किया कैसा चर्चा सवेरे सवेरे, ये कौन आज आया सवेरे सवेरे। बस इतना ही याद है जी इसका, तो काफी पुराना है ये।
हम्म, ये चांद नहीं है, चांद भी है लेकिन सवेरा भी नहीं है, सवेरे में चांद भी है। तो ये किसने कहा भाई कौन आया मेरे जीवन में? अभी किसी से प्यार हो जाता है ना, कहते कौन आ गया मेरे लाइफ में। तो हम सबके लाइफ में कौन आया <laughs> फील होता है ना। तो बाबा कहते बच्चों ने अतीन्द्रिय सुखमय जीवन में आकर कहते हैं बेहद का बाप आया हुआ है। किस लिए? इस पुरानी दुनिया को बदल पावन दुनिया बनाने। पावन दुनिया कितनी बड़ी होगी, पतित दुनिया कितनी बड़ी है, ये तुम बच्चों की बुद्धि में आना चाहिए। यहाँ कितने करोड़ों मनुष्य हैं, इनको पतित भ्रष्टाचारी दुनिया कहते हैं। मीठे मीठे बच्चों को दिल में आना चाहिए। हमारी नई दुनिया कितनी छोटी होगी, याद करो, हमारी नई दुनिया कितनी छोटी होगी, कितनी छोटी होगी बताओ, कितनी छोटी होगी? <laughs> 9 लाख। और घर कितने बड़े बड़े होंगे, तो हम कैसे राज्य करेंगे? हमारे भारत जैसा कोई देश हो नहीं सकता, ये कोई नहीं जानते। क्यों भारत की उस तरह से महिमा है, मतलब विशेषकर वैल्यूज के बेसिस में भारत की बहुत महिमा है। तो कारण क्या है? बाबा कहते हैं ये कोई नहीं जानते, भारत स्वर्ग था, अब नहीं है, ये किसको याद ही नहीं आता। हमारा भारत सबसे उच्च, सबसे प्राचीन है। तुम बच्चों की बुद्धि में आता है सो भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार इतनी खुशी, इतना रिगार्ड रहता है। बेहद का बाप आया हुआ है, कल्प कल्प आते हैं। माया रावण ने तो जो राज्य, हमारा राज्य भाग्य छीन लिया, वह हम आत्माओं को फिर से अपना राज्य भाग्य बाबा आकर देते हैं। ऐसे नहीं कि कोई लड़ाई से छीना गया है, नहीं। रावण राज्य में हमारी मत भ्रष्टाचारी हो जाती है, श्रेष्ठाचारी से हम भ्रष्टाचारी बन जाते हैं। दुनिया देखो कितनी बढ़ गई है, हमारा भारत देश कितना छोटा था। स्वर्ग में कितने सुखी होंगे, और दुनिया तो वैसे भी नहीं रहेगी, सारे दे खंड तो वैसे भी आ, बाद में आए ना सभी खंड। तो भारत देश कितना छोटा था। अच्छा, स्वर्ग में कितने सुखी रहेंगे, हीरे जवाहरातों के महल होंगे, वहां रावण होता ही नहीं। चलो भाई स्वर्ग में चलो, हीरे जवाहरातों के महल में चलो। सबसे पहले अपना देव स्वरूप देखो। फर्स्ट बाबा हमेशा कहते हैं पांच स्वरूप। पहला हमारा देव स्वरूप कैसा है? लक्ष्मी नारायण पूरे सजे धजे और सबसे इम्पोर्टेंट मस्तक पर आत्मा चमक रही है, देव स्वरूप। देखो, बैठ जाओ सिंहासन पर, बैठ गए। अब पूरे अपने राज्य के ऊपर दृष्टिकोण जाए, कौन सा राज्य? पूरे राज्य पर दृष्टिकोण, चारों तरफ मीठे मीठी नदियां, पहाड़, और बाबा ने स्वर्ग की बताई। हमारे आंगन में पुष्पक विमान, मोर की आकार का विमान मस्तक पर पुस्त आ, सामने।
हम्म, विमान देखा और एकदम अंडरस्टैंडिंग रिलेशनशिप में, प्योर अंडरस्टैंडिंग,
सोने के महल।
कितनी पावरफुल अंडरस्टैंडिंग है। गोल्डन एज, चारों तरफ गोल्ड गोल्ड, सुख देने वाला गोल्ड। ओके जी, चलो बाबा कहते हैं तो याद करो। बाप कहते देही अभिमानी बनो, हीरे जवाहरात के महल होंगे, वहां रावण होता ही नहीं। तुम बच्चों की बुद्धि में खुशी होनी चाहिए, अतीन्द्रिय सुख रहना चाहिए। बाप कहते देही अभिमानी बनो। देह का भान तोड़ने के लिए बाबा ने कहा था 108 चत्तियों वाला देह का भान तोड़ने के लिए बाबा एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस कराते थे। कौन सा पता है ना सबको? 108 चत्तियों वाला कपड़ा पहनो। <laughs> चत्ती मतलब पैचेस के। जैसे कई बार हो जाता है ना कि क्यों हम देह भान होता है तो नहीं, टिप टॉप होना चाहिए, वो होना चाहिए। ये बाबा ने प्रैक्टिस कराई, सुना ना आप लोगों ने। मम्मा मोटा कपड़ा पहनती थी, फिर सब दादियों भी, और फिर पैचेस मतलब फिर जैसे कई बार मम्मा एक कपड़ा है साड़ी का, उसमें आधा दूसरा जैसे कपड़ा लगा के, 108 तो नहीं था बट इस तरह से मम्मा, और फिर देते समय स्थिति देखती थी कि जो ले रहा है उसको क्या खुशी से ले रहा है। तो बाबा इस तरह बाबा ने देह भान, देह का भान तोड़ने के लिए बाबा ने कहा था 108 चत्तियों वाला कपड़ा पहनो। क्या करे, डिसेंट रहे, 108 चत्तियों वाला कपड़ा पहने। एक तरफ बाबा कहते बच्चे बैलेंस रख के चलो, टिप टॉप हो, सेवा करने जाओ ना एकदम अच्छे से। और फिर बोला 108 चत्तियों वाला कपड़ा भी पहनो, क्या करे, दोनों तो कैसे कर सकते।
अच्छा, जगदीश भाई हमेशा अपने पास सुई धागा रखते थे, वो बोलते हैं, बोले कभी।
कभी कुछ ऐसी प्रॉब्लम भी हो, मतलब प्रॉब्लम इन द सेंस ये भी देहभान नहीं, क्यों ये तो बाहर क्या होता है, हम भी हमारा बार बार अटेंशन कहीं जाता है ना, दुनिया वालों का भी उसके तरफ बार बार अटेंशन जाता है, ये भी एक साइकोलॉजिकल कनेक्शन है। तो ठीक है डिसेंट पहनेंगे, बट अगर ऐसे मिल जाए, अगर हो ऐसा तो प्रॉब्लम भी नहीं है। ये तो ठीक, नहीं हो तो भी ठीक, मतलब त्यागी तपस्वी मूर्त तो चाहिए ना अंदर से।
तो बाबा कहते हैं देही अभिमानी बनो, बल बड़े आदमियों से बाबा का, साकार बाबा का जवारियों से कनेक्शन था, वह नशा टूटे कैसे? देही अभिमानी बनना पड़े। हम आत्मा है, ये तो पुराना शरीर है, इनको छोड़ नया फर्स्ट क्लास शरीर लेना है। सर्प तो एक खाल छोड़ दूसरी ले लेते हैं। तुम बच्चों की बुद्धि में ज्ञान है, ये पुरानी खाल छोड़ हम दूसरी नहीं लेंगे, फिर दूसरा शरीर मिलेगा। ये तो सारा ज्ञान बुद्धि में टपकना चाहिए। <laughs> कौन सा ज्ञान टपकना चाहिए? आज बार बार पूरे दिन की प्रैक्टिस है, बस ये शरीर छोड़ दूसरा लेंगे। फील करो, बस ये शरीर छोड़ा, हम्म, हमारा शरीर का लास्ट समय, और अब दूसरा शरीर है, दूसरी गाड़ी सामने खड़ी है, ब्यूटीफुल गाड़ी, एकदम सुंदर। मैं आत्मा शरीर छोड़ा। तो आज प्रैक्टिस करेंगे, है आज का पुरुषार्थ में। तो बाबा कहते हैं साक्षात्कार तो ये छीछी दुनिया है, इनको देखते हुए बुद्धि से भूलना पड़ता है। हम यात्रा पर जा रहे हैं, हमारी बुद्धि का योग घर तरफ जा रहा है। अभ्यास तो करना पड़े ना, शरीर भी पुराना है, दुनिया भी पुरानी है, साक्षात्कार कर लिया। कैसी दुनिया, कितने रोज के डेथ्स, और फिर वो तो चलो एक्सट्रीम केसेस है, वो तो चलो कुछ कुछ घरों में होगा, पर जो क्रोध ये वाली फीलिंग सबके घरों में है ना, सबके क्रोध है, अटैचमेंट है, आत्मा बेचारी जिद्दी, देहभान, अक्कड़, ये वाले सबके है हर घर में बहुत है। तो कितनी आत्मा दुखी है, बाबा कह रहे हैं ऐसे फील करो। अब देह और देह के संबंध के सब संबंध छोड़ घर जाना है। अंदर में खुशी होती है ना, अभी हमको वापस जाना है, बुद्धि योग वहां लगाना होता है। एक दो को यही सुना है, सुनाना है, मन मना भव। ये बड़ा जबरदस्त मंत्र है। कल मन मना भव का वर्ड किस कंटेक्स्ट में बोला था बाबा ने? पांच सर में और भी आएंगे, रेडी रहना। तो बाबा कहते ये बड़ा जबरदस्त मंत्र है। भल गीता तो बहुत पढ़ते परंतु अर्थ नहीं समझते, जैसे और शास्त्र पढ़ते ऐसे पढ़ लेते हैं। ये किसकी बुद्धि में नहीं आएगा। हम भविष्य के लिए राजयोग सीख रहे हैं, बहुत गई, अब बाकी थोड़ा ही समय है। ऐसे ऐसे अपने को बहलाते क्या बहुत गई, बस अब बाकी थोड़ा समय,
इसका निकाल देना गंदा जो है।
बाकी थोड़ा समय है। कितना समय अभी?
थर्ड फ़ेज़ कोरोना का आ जाएगा, उसके बाद रेडी हो सकता है फोर्थ फ़ेज़ भी आए, बस अब थोड़ा समय है। फिर वो वो एग्जामिनेशन में क्या करते हैं, दस थे पेपर, पाँच गए तो खुशी होती, दर्द होता है। हम्म प्रोफेशनल एग्जाम्स, वो भी सीए की एग्जाम्स,
इतना बड़ा रिलीफ मिलता है जैसे।
हॉस्पिटल के पेपर क्रॉस किए किए ना, ये सब पेपर क्रॉस किए। फिर दुनिया में कहते थर्ड थर्ड वेव है, एक और पेपर है, तो रेडी रेडी है ना बाबा के बच्चे तो, कि डर लगता है, टेंशन आ गया है मुझे, अभी से टेंशन आ गया है। भाई पेपर है, हॉल में बैठे है, डिग्री लेनी है, पेपर तो करना ही पड़ेगा ना, डिग्री भी चाहिए, पेपर भी नहीं करो, ऐसा तो कोई एग्जाम नहीं। और फिर कौन सा पेपर चल रहा है? हाँ, साइक्लोन का पेपर एक अलग आ गया पेपर <laughs> ऑलरेडी चल रहा है, दूसरा पेपर में पेपर। तो बाबा कहते हैं अंदर में खुशी होती है, अब हमको वापस जाना है। ये किसकी बुद्धि में नहीं आएगा, हम भविष्य के लिए राजयोग सीख रहे हैं। बहुत गई थोड़ा रहा, ये सब तो खलास होना है। मिरुआ मौत मलूक का शिकार, हम मलूक बन अपने माशुक के साथ घर जाएँगे। ये आत्माओं का बाप बैठ शिक्षा देते है तो है भी साधारण, परंतु ऊंच ते ऊंच। बाप आए हैं बेहद का वर्षा देने, कल्प कल्प आते हैं, ये तो छीछी दुनिया है। बच्चे ऐसी ऐसी बातें करनी चाहिए, ये बातें करो। इसको कहा जाता है विचार सागर मंथन। ये शास्त्र आदि तो जन्म जन्मांतर पड़े हैं। हम भारतवासियों ने जितने जप तप आदि किए हैं उतना और कोई ने नहीं किया। जन्म जन्मांतर शास्त्र पढ़े, कितने जप तप किए। जो पहले पहले आए होंगे उन्होंने भक्ति की है, और वही जो पहले पहले आए होंगे, पहले पहले कहाँ आए होंगे? बोलो दीपिका बहन।
द्वापर।
पहले सतयुग में आए, उन्होंने बहुत भक्ति की, उन्होंने भक्ति, भक्ति की शुरुआत ही उन्होंने की।
द्वापर।
हाँ, लेकिन द्वाप जो पहले पहले आए होंगे उन्होंने भक्ति की है। द्वापर में भी तो वो फिर स्टार्ट में भक्ति शुरू की ना, और फिर तो सतयुग में जो पहले आएँगे वही द्वापर में भक्ति करें, भक्ति मतलब कनेक्टेड है ना। सतयुग में पहले आएँगे तो द्वापर में भी भक्ति पहले करेंगे, चाहे उसको द्वापर से ले लो या सतयुग से ले लो, एनी वे। और वही फिर उसके बाद उसका रिजल्ट आगे का फ्यूचर बताओ उसका। दीपिका बहन बोलो जाएँगे।
<laughs> शार्प। अब देखो, तो अगर मैंने भक्ति की है, बहुत भक्ति की है, मतलब मैं ज्ञान योग में तीखे, तुरंत ज्ञान को एक्सेप्ट कर लेंगे। अब फिर वो भक्ति करेंगे वापस। हायर सेकेंडरी में जाने के बाद पुरानी प्राइमरी की बुक्स पढ़ेंगे। बोलो भाई सुमन बेन, हायर सेकेंडरी में जाने के बाद, कॉलेज में जाने के बाद आपने साइंस स्ट्रीम चूज किया, अब आप हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ो अच्छे से, क्या कहेंगे? टाइम वेस्ट, क्या फायदा? भाई तुम जो अभी डिग्री है वो पढ़ो ना, ये पढ़ के क्या फायदा? चेंज। तो बाबा कहते हैं देखते हो कोई कोई तो बहुत अच्छा पुरुषार्थ करते हैं, तुम बच्चे जो इस रूहानी सर्विस में लगे हो उनके लिए तो बहुत अच्छा है, सचमुच भट्टी में बैठे, वह संबंध टूटा हुआ है। और जो गृहस्थ व्यवहार में रहते वह सुनते सुनाते हैं तो पुरानों से भी तीखे जा रहे हैं। देखा जाता है नए आने वाले तीखे जाते हैं, तीखे जाते हैं ना। देखो एक महीने के बच्चे, दो महीने के बच्चे, और कौन है यहाँ एक महीने वाले? एक महीने वाले भाई है कोई बच्चे? हाँ शालिनी बहन है ना एक महीने की, हाँ अभी दो महीने के, अभी और कौन है? दो दो तीन महीने वाले, दो तीन महीने वाले, हाँ अभी आप सीनियर हो गए, ठीक है दीपिका बहन, अब आपके आगे जूनियर्स आ गए। <laughs> तो कितने तीखे जाते देखो, रेगुलर क्लास, लिखत, दोनों टाइम क्लास, शाम को भी क्लास, सुबह भी क्लास। तुम लिस्ट निकालेंगे तो मालूम पड़ जाएगा। पहले पहले तुम्हारी माला बनाते थे, फिर देखा कितने अच्छे अच्छे बच्चे तीन चार नंबर वाले भी निकल गए, एकदम जाए प्रजा में पड़े। अब तुम्हारी ये स्टूडेंट लाइफ है, गृहस्थ व्यवहार में रहते साथ साथ ये कोर्स पढ़ना है। इसमें भी कन्याएं, इसमें भी कौन है देखो, कन्याएं बड़ी तीखी जानी चाहिए गृहस्थ व्यवहार में। बाबा कह रहे हैं कन्याओं के कारण, कन्याएं हैं हमारी, लीना बहन कहाँ है, है कि नहीं है? इति कहाँ गई? कोई नहीं है। अच्छा, तो बाबा कहते हैं अ, अ, सामने बैठो, हाँ तो कन्याएं बड़ी तीखी जानी चाहिए। सुन रहे बाबा, तेज बुद्धि होती है ना कन्याओं की।
हम क्या से क्या बन गए, देखो अपने आप को। कन्याओं के कारण यह कन्हैया व गोपाल प्रवृत्ति मार्ग में राज्य करते थे। ये तुम्हारी बुद्धि में टपकना चाहिए कि हम क्या बनते हैं, देवताएं कितने फर्स्ट क्लास है, उन्हों के आगे जाकर महिमा गाते हैं। आप सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, हम पापी नीच कपटी, हम निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। अब अब ये बोलने के बाद हाँ कि मैं नीच पापी, तुम सर्वगुण संपन्न, मतलब अभी आ, क्या व्हाट इज द पर्पस ये स्टेटमेंट का? अगर तुम नीच पापी हो तो मेरे से क्या चाहते हो आप, क्या चाहते हो फिर आप? हाँ आप आप अच्छा करो, तो मैं तो नीच पापी हुई ना, मैं तो एग्री की एग्री कर लिया ना, मैं तो हूँ, तो मैं तो खराब पड़ ही रहा हूँ ना, मैं तो वीक स्टूडेंट हूँ ना, तो क्या चाहते हो आप, अच्छा स्टूडेंट बनाओ ये चाहते हो? अगर नीच पापी है तो अच्छा स्टूडेंट कैसे बनाए? हाथ लगा दे भाई, टीचर हाथ लगा दे ऐसे, तुम अच्छा स्टूडेंट
अच्छा स्टूडेंट बनने का उद्देश्य नहीं है, पास कर दो।
तो कल थोड़ा आरती डिफरेंट होगी कि कल कम नीच पापी होंगी, क्योंकि थोड़ा सा उसने हाथ रख दिया, कि वही आरती होती है सब टाइम, ऑलवेज वही होती है। ओम जय जगदीश हरे, वही सेम होती है, थोड़ा भी डिग्री में फर्क नहीं कि नहीं कल से आज मैं बेटर हूँ, क्योंकि थोड़ा मैंने कल रियलाइज कर दिया, मैं मैं कल रियलाइज कर दिया कि मैं बहुत क्रोधी था। जैसे हम लोग करते हैं ना, क्रोध रियलाइज करने के बाद एटलीस्ट थोड़े समय के लिए ना थोड़ा ध्यान रखेंगे अगले सिचुएशन में, तब तो फिर फायदा है। तो इसका मतलब बहुत कुछ बातें तो जबरदस्ती है, क्या फायदा बोल के फिर तो। और ये तो बहुत ही खराब शब्द है, जैसे हम किसी के लिए कहते हैं कि तू ये है, तू वो है, तू वो है, तो कहते हैं ना ये तो गाली दे रहा है। अपने आप को हम क्या कह रहे हैं, गाली दे रहे हैं वो, मैं नीच पापी हूँ स्वयं को। जैसे आ, स्वयं की हत्या कर रहे हैं, अपने स्वमान की हत्या कर रहे हैं। इसलिए ये वर्ड आगे से हम कभी नहीं, ये ये तो बिल्कुल भजन में कभी वो भजन कभी गाओ ही नहीं जिसमें ये वर्ड है। अगर अभी भी कोई भक्ति करता है तो। आप सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, हम पापी कपटी है, हम निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं है। अब इसमें भगवान को तरस नहीं खाना है, मुझे क्या करना है मेरा, मुझे बताओ ना। आप डॉक्टर के आगे जाके कहते हैं कि भाई भाई मैं मैं बहुत खराब हूँ, मेरा ये खराब है, मैं ये खराब है, मतलब आप चाहते हो ना कि वो ट्रीट करे, तो वो क्या करेगा, प्रिस्क्रिप्शन लिखेगा, तुम दवाई लो, दवाई खाओ, प्रिस्क्रिप्शन ही लिखेगा ना, और क्या ट्रीट करेगा वो।
तो भगवान ये मुरली रूपी प्रिस्क्रिप्शन लिख देते हैं, भाई तुम जाओ पढ़ो और खाओ दवाई। तो डॉक्टर से ये तो नहीं चाहते ना मैं आ गई आपके पास अब मेरा सिर एकदम रफू चक्कर हो जाए, प्रिस्क्रिप्शन चाहते हैं, यही चाहते हैं। अब बाबा कहते हैं वास्तव में तरस व कृपा अपने ऊपर ही करनी होती, तुम ही देवता थे, अब तरस व कृपा करनी है, प्रिस्क्रिप्शन लिया, अब करो कृपा अपने ऊपर, सुना, कृपा करो। तो इसलिए आज, आज का है ना, आज का पुरुषार्थ भी है, कृपा करो। तुम ही देवता थे, अब क्या बन गए, अपने को देखो फिर पुरुषार्थ कर देवता बनो। श्याम से सुंदर बनने के लिए पुरुषार्थ करना पड़ता है। ये तो भक्ति मार्ग में कहते हैं, मरते थे फलाने की कृपा हुई बच गए उनकी आशीर्वाद से। महात्मा आदि के हाथ पकड़कर कहेंगे आपका आशीर्वाद चाहिए। यहाँ तो पढ़ाई है, कृपा आदि की तो बात ही नहीं है, न कृपा की बात है न आशीर्वाद की बात है। स्टडी है, स्टडी में क्या टीचर मास्टर जी कृपा करेंगे। तो बाबा कहते हैं मन मना भाव का अर्थ है ना, मंत्र तो बहुत देते हैं, अनेक प्रकार के हठ योग सिखाते हैं, हर एक की अलग अलग शिक्षा होती है। हठ योग के सैंपल हो तुम जयपुर के म्यूजियम में जाकर देखो, यहाँ तो कितने आराम से बैठे हो, वहाँ है ना जयपुर के म्यूजियम में बहुत हठ योगियों के सैंपल है पूरे, यहाँ तो कितने आराम से बैठे हो। आ, बुद्धि में है हमको फिर से बाबा राज्य दे रहे हैं, इतने आराम से, अब तो ऑनलाइन है और भी आराम। <laughs> जिस कुछ भी आ, कुछ भी चलना नहीं फिरना नहीं और आराम। अच्छा चलो भाई बहुत प्रॉब्लम है, वीडियो ऑन करके सुनो तो और भी आराम। <laughs> किस लेवल तक आराम चाहिए हमको, लेकिन अब वीडियो ऑफ, ऑफ करके भी नहीं सुन सकते, फिर क्या कहेंगे उसको। इससे भी आराम कुछ होगा क्या? <laughs> इससे तो आराम नहीं होगा ना, कुछ भी नहीं। तो बाबा कहते हैं यहाँ तो कितने आराम से बैठे लोग, देखो हठ योगियों के लिए कितना मेहनत करते हैं। अभी तो मनुष्य की वृद्धि कितनी होती रहती है, भारत की धरती नहीं बढ़ती, धरती तो वही है, बाकी मनुष्य कम जास्ती होते हैं। वहां मनुष्य बहुत कम होंगे, देखो उतना ही स्पेस है, लैंड एरिया तो उतना ही है, दुनिया तो यही होगी, मनुष्य को, दुनिया कोई छोटी नहीं हो जाएगी। तो तुम बच्चों को बड़ी खुशी रहनी चाहिए।
हम योग बल से अपना राज्य स्थापन कर रहे हैं बाप की श्रीमत पर। बाप कहते मामे कम याद करो तो तुम्हारे पाप भस्म होंगे। आत्मा में ही खाद पड़ी हुई है ना, सिर्फ कहते सतो रजो तमो, यह नहीं दिखाते कि आत्मा में ही खाद पड़ती है। पहले गोल्डन एजर थे, प्योर सोना थे, फिर चांदी पड़ती है, उनको सिल्वर एज कहा जाता है, चंद्रवंशी। अंग्रेजी अक्षर कितने अच्छे हैं, गोल्डन, सिल्वर, कॉपर, फिर आयरन। सतयुग त्रेता को ना, ये भी एक पॉइंट है कि वैसे सतयुग त्रेता द्वापर कलयुग हिंदी में कहते हैं, लेकिन ट्रांसलेशन वैसा नहीं है। <laughs> ट्रांसलेशन में तो स्टेजेस बताई है, मेटल के स्टेजेस का बताया उसमें। <laughs> मतलब इंग्लिश में इस तरह से बोलते हैं उसको, सतयुग नहीं बोलते, गोल्डन एज बोलते। ट्रुथ, लैंड ऑफ ट्रुथ नहीं है, गोल्डन एज। तो बाप समझाते,
दीदी किसी किसी और धर्म में भी ये।
बाप समझाते आत्मा में खाद पड़ी है, वह निकले कैसे? सतो से तमो बनी है, फिर तमो से सतो कैसे बने? समझते गंगा में स्नान करने से सतो प्रधान बन जाएंगे, परंतु ये तो हो न सके। गंगा स्नान आदि तो रोज करते रहते हैं, कोई तो नेमी हो जाते हैं कि गंगा स्नान करते हैं, नहर पर भी जाकर स्नान करते हैं। तुमको उसमें नहर क्या बोलते हैं उसको, कैनल्स, वहां वहां पे जाके भी करते गंगा स्नान। तो योग को जानते ही नहीं। तुमको बाप कहते हैं यह नियम रखो, जैसे वो नियम रखते हैं ना, गंगा स्नान रोज करना है, जो गंगा किनारे होते हैं, इस तरह का तो नियम होता ही है। तुमको बाप कहते हैं ये नियम रखो। कौन सा हमारा नियम कौन सा है?
मुरली रूपी ज्ञान स्नान रोज करना।
मुरली ज्ञान स्नान, अमृत वेला मुरली, ये मिस नहीं करना, ये नियम रखो। हम्म, दो नियम। कौन है अमृत वेला मिस किया आज? कुछ भी करो, अमृत वेला मिस नहीं करो। किसी ने मिस किया आज अमृत वेला? एक जन ने मिस किया। अच्छा सुनो, तो बाबा क्या कहते, बाकी जिन्होंने उस दिन मिस किया, अरे दीप, ये क्या उस दिन भी मिस किया दीपक भाई, आज भी मिस किया, क्यों आज भी क्यों मिस किया फिर?
दीदी किया लेकिन थोड़ा सा लेट हो गया, आगे हो गया, मतलब उस वक्त टाइम पे नहीं हुआ जो मतलब चार।
मिनट दो, आज एक घंटा मिस किया ना, अभी मैं चार घंटे किसी से बात नहीं करूंगी, केवल बाबा की याद में, या दो घंटे मैं योग करूंगी।
पनिशमेंट के बगैर सुधार नहीं आता है स्वयं को। तो बाबा कहते हैं गंगा का स्नान का ज्ञान स्नान भी कराते, यह नियम रखो। हठ योग समझ लिया है ना, याद का स्नान व यात्रा करो, ज्ञान स्नान भी कराते, योग की यात्रा सिखलाते। एक्चुअली मुझे लगता है बहुत रस आना चाहिए अमृत वेला, नियम भी नहीं है, बहुत रस आता है, इतनी अच्छी एकाग्रता हो जाती है आजकल अमृत वेले में, मतलब डीप, बहुत पावरफुल रस आने लग जाएगा ना। कभी-कभी होता है, आज ही था मेरा थोड़ा सिर हेडेक और तो वो रस याद आया, एकदम उठे, नहीं नहीं वो तो ये, ये तो चलेगा, वो बाद में देख लेंगे, लेकिन अमृत वेला तो करना है। बस किया, फर्स्ट क्लास, रफू चक्कर हो गया। तो अपने, अपने को थोड़ा चैलेंज भी करना चाहिए, हिम्मत रखना चाहिए, अपने सकम्ब नहीं होना चाहिए। अरे अरे आज पेट बहुत दर्द हो रहा है, सिर बहुत दर्द हो रहा है, सो जाओ। बहुत एक्सट्रीम केस है, वो बात अलग है। ये है, ये है अपने से प्यार। बच्चे को हम कौन से स्कूल में भेजते हैं? पावर डिफिकल्ट स्कूल में या बहुत गवर्नमेंट स्कूल में, लीनियंट स्कूल में? तो मैं आत्मन रूपी बच्चों को भी एकदम ऐसे करो। बाबा कहते हैं मन मना भाव का मंत्र देंगे, लेकिन सिवाय बाप के कोई भी मनुष्य के पास ज्ञान ही नहीं है। ज्ञान स्नान कराते, योग की यात्रा सिखलाते, बाप ज्ञान देते, इनमें योग का भी ज्ञान, सृष्टि चक्र का भी ज्ञान है, बाकी शास्त्रों का ज्ञान तो बहुत देते हैं, योग को जानते ही नहीं है। हठ योग समझ लिया, योग आश्रम तो ढेर है, मन मनोभाव का मंत्र भी देंगे। तुम्हारी बुद्धि में है ना, ये अब चौरासी का जन्म पूरा हुआ, चक्र पूरा हुआ, फिर नई दुनिया होगी। तुम्हारी बुद्धि में है कि झाड़ कैसे वृद्धि को पाता है, ये राजा स्थापन हो रही है, राजा स्थापन हो रही है, सब इकट्ठे थोड़े ही जाएंगे। अब देखो आज एक और नया डिस्क्लोजर, ब्राह्मणों का झाड़ बहुत बड़ा होगा, सुना, फिर थोड़े थोड़े करके जाएंगे, प्रजा बनती रहेगी। थोड़ा भी कोई ने सुन लिया तो प्रजा में आ जाएंगे, सुना। सेंटर्स बहुत वृद्धि को पाएंगे, प्रदर्शनियां ढेर जहां तहां होती रहेगी। थोड़ा भी सुन लिया प्रजा में आते रहेंगे। सेवा करते हैं ना रोज, आजकल तो ऑनलाइन सेवा हो रही है, कितने ऑल ओवर कोर्सेज करते जा रहे, करते जा रहे। क्या हो रहा है एक्चुअली ये सब तैतीस कोटि तैयार हो रही है अभी, तैतीस प्रजा। तो बाबा कह रहे हैं प्रदर्शनियां सेंटर्स बहुत वृद्धि को पाएंगे, प्रदर्शनियां ढेर जहां तहां होती रहेगी। जैसे मंदिर टिकाने निकलते जाते ना, वैसे तुम्हारी प्रदर्शनी भी गांव-गांव में होगी। मुझे नहीं लगता कोई गांव इंडिया में तो कोई रहा होगा जिसमें एग्जीबिशन नहीं है, है ना। ये कौन है अम्बी जोगाई वाले कौन है? <laughs> उससे भी छोटा कोई गांव है? और भी छोटे छोटे गांव है, सब में है बाबा का घर है, बाबा का घर है। अच्छा, प्रदर्शनी है मतलब सेंटर सब जगह है। देखो कोई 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 राह ही नहीं है। तो बाबा कहते हैं गांव गांव में प्रदर्शनी होगी, जैसे मंदिर टिकाने निकलते, घर घर में प्रदर्शनी रखनी होगी। घर घर में प्रदर्शनी किसके पास है? घर में प्रदर्शनी निर्मला बहन, और और प्रदर्शनी घर में किसी के नहीं है घर में। हाँ, सरोज माता घर में प्रदर्शनी है। हाँ प्रदर्शनी। और कौन? अच्छा दमयंती बहन घर में प्रदर्शनी है। हाँ आपने तो दिखाया है घर में प्रदर्शनी। सरोज माता पूरा पूरे घर में प्रदर्शनी प्रदर्शनी।
पूरा।
ये प्रदर्शनी का क्या मतलब है?
वंडरफुल।
सॉरी मुझे।
जो आने वालों की वैसी सेवा हो जाएगी। एक रूम डेडिकेट कर दे, उसमें क्या हो। लोग नहीं रखते, जिनको शौक होता है म्यूजियम का, वो अच्छे अच्छे वो रखते हैं, डेडिकेट कर लो एक। तो बाबा कहते हैं प्रदर्शनी ढेर, घर घर में प्रदर्शनी होगी, वृद्धि को पाते जाएंगे, निकलते जाते, वैसे तुम्हारी प्रदर्शनी भी गांव गांव में होगी। सबके पास। अच्छा, वृद्धि को पाते जाएंगे, इसलिए आखिरी इन चित्रों की भी छपाई करनी पड़ेगी। सबके पास बाप का पैगाम जाना है। पहले पिक्चर बनते थे, आर्टिस्ट दिल्ली में होते थे। मम्मा के समय तो बॉम्बे का आर्टिस्ट था, उसके बाद दिल्ली में होता था, क्योंकि जगदीश भाई यहीं के थे तो। और फिर कृष्णा नगर में प्रिंट पिक्चर्स बनते थे। <coughs> उसके बाद शिवा काशी साउथ इंडिया में पिक्चर्स बनते थे सारे यज्ञ के। अब तो फिर कंप्यूटर है और तो तो शिव जयंती भी गाई जाती है। तुम बच्चों को बड़ा भारी सर्विस करनी है। अभी ये प्रोजेक्टर प्रदर्शनी का फैशन निकला है, तो गांव-गांव में दिखाना पड़ेगा। ये अच्छी रीति, वह अच्छी रीति उठाएंगे। शिव जयंती गाई जाती है, परंतु वह कैसे आते किसको पता ही नहीं। अच्छी रीति पॉइंट्स धारण होगी तो सर्विस भी बहुत अच्छी कर सकेंगे, परंतु सब पॉइंट्स किसको धारण होती नहीं है। जितनी पॉइंट्स अच्छे से धारणा होगी, सेवा होगी।
भाषण करके आएंगे फिर ख्याल में आएगा अर्जुन ये पॉइंट्स भी समझाते थे तो अच्छा था, कुछ ना कुछ पॉइंट्स रह ही जाता है। जिनका देह अभिमान नहीं होगा वह झट बताएंगे, भाषण कर फिर विचार करेंगे, हमने तो सब पॉइंट्स ठीक समझाई, अर्जुन ये पॉइंट्स भूल गए। पॉइंट्स कोई साथ नहीं चलनी है, ये सिर्फ अभी के लिए एनालाइज करना होता है ना कि मैंने कितनी कैसे किया। हाँ, केवल वो नशे में नहीं आना, बहुत लोगों ने तालियां बजाई ये, पर मैंने कैसे किया ये करो अपने आप। यह है सिर्फ अभी के लिए, फिर ये खत्म हो जाएगा। जानकी दादी जब कोई भाषण करता था, दादी सकाश देती थी। दादी कहती हमको, मैं सकाश देती हूँ, मतलब कमाई करने वाला कोई भी तरीके से कमाई करेगा। <laughs> कोई भाषण कर रहा है, अपनी कमाई करो, सकाश दो कि हाँ ये आत्माएं पक्के बाबा की बच्ची बने। इस भाषण करने वाले से सरस्वती निकले। मोहिनी बहन हमेशा कहती है, बाबा भेजते थे ना पहले से भाषण के लिए, तो माताएं जो होती थी वो जाती थी, बोला इसमें सरस्वती का वास हो, इसमें गायत्री देवी का वास हो, इसमें तो वो देखती जाती थी बहनों को और साथ में यहाँ आह्वान करती थी, इसमें सरस्वती हो, इसमें ये हो। ये है सेवा, सेवा भी है, अपनी कमाई भी है। उस समय तुमको ज्ञान का तीसरा नेत्र मिलता है, अभी तुम त्रिनेत्री बनते हो। बाबा आकर तुमको ज्ञान दे रहे हैं, जो आत्मा धारण करती है, आत्मा को तीसरा नेत्र मिलता है। यह ज्ञान कोई में है नहीं, मैं आत्मा हूँ, ये शरीर द्वारा यह करता हूँ, बाबा हमको पढ़ाते हैं, ये बुद्धि में रखना है, इसमें मेहनत है। बच्चों को मेहनत करनी चाहिए और खुशी में रहनी चाहिए। कौन सी खुशी? आज की खुशी क्या क्या है? अजय भाई बताएंगे आज की खुशी, शुरू से जो बाबा बता रहे। ठीक है, ये खुशी, कितने सारे खुशी के पॉइंट्स हैं। तो अभी पूरे दिन में कुछ भी न्यूज़ सुनेंगे ना, ये हुआ ये हुआ, तो खुशी के पॉइंट्स जो है वो याद रखेंगे हम। तुम जानते हो हमारा राज्य में क्या क्या होगा? पांच पेपर कंप्लीट हो गए, अभी छठा पेपर है, दस पेपर है टोटल, है ना, तो पांच हो गए। थर्ड वेव आएगा, छठा पेपर हो जाएगा, फिर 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 सेवेंथ पेपर आएगा, वो बहुत टफ है, कोई बात नहीं, पर सेवेंथ पेपर है, ठीक है। ऐसे बाबा कहते हैं तुम बच्चों को बहुत खुशी रहनी चाहिए कि हम इस पढ़ाई से राज्य लेते। पढ़ने वाले को मर्तबा याद रहता है। हम पढ़ते भविष्य के लिए, अच्छा पढ़ेंगे तो राजगद्दी पर बैठेंगे, पढ़ो अच्छा।
अच्छा क्या पढ़ना है, इतना तो लेट हो गए वैसे भी। साकार पाठ, अव्यक्त पाठ, सब पाठ, बस एक लास्ट पार्ट बचा है बाबा का, फरिश्ते का, हम हमारा पार्ट बचा है। It's like कितना है, seventy eighty percent, eighty five years हो गए बाबा चले ज्ञान को। Seventy five percent of the part तो कंप्लीट हो गए, अब कितना है? अब थोड़े समय के लिए त्याग नहीं कर सकते हम, बाहर का खाना नहीं खाए क्या फर्क पड़ता, थोड़े समय के लिए मुश्किल है। किसको लगता है मुश्किल है? सुनीता बहन, अजय भाई, सिर्फ थोड़े समय के लिए मुश्किल है। प्राप्ति कितनी है, अभी भी कर लिया, टाइम पे नहीं, अभी भी कर लिया तो भी बहुत प्राप्ति है, लेकिन एकदम टाइम पे किया फिर तो नहीं, फिर क्या मिलेगा। तो बाबा कहते हैं बहुत गई थोड़ी रही। तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए कि हम इस पढ़ाई से राज्य लेते हैं। पढ़ने वाले को मर्तबा याद रहता है, हम पढ़ते भविष्य के लिए। अच्छा पढ़ेंगे तो राजगद्दी पर बैठेंगे, वे तो नामी ग्रामी हो जाते हैं। अच्छा पढ़ेंगे वो। अभी लिस्ट निकाले, माला बनाए तो सब कहेंगे फलानी बच्ची को हमारे पास भेजो रिफ्रेश करने। भाषण करने वालों को बुलाते हैं तो उनका रिगार्ड भी तो रखना चाहिए। हमको इन जैसा होशियार बनना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों रूहानी बाप दादा को प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, thank you Baba.
नमस्ते Baba, thank you Baba, thank you Om Shanti.
शुक्रिया बाबा।
Okay, तो आज का है अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करने के लिए देह के भान को तोड़ने का पुरुषार्थ करना है। देह के भान को तोड़ने का पुरुषार्थ करो। अब वापस घर जाना है, इसलिए बुद्धियोग घर से लगा रहे। दूसरा है गृहस्थ व्यवहार में रहते पढ़ाई भी पढ़नी है, डबल कोर्स उठाना है। ज्ञान का स्नान और याद की यात्रा करनी और करानी है। वरदान है न्यारेपन के अभ्यास द्वारा फरिश्ते रूप का साक्षात्कार करने वाले निरंतर सहज योगी भव। न्यारेपन का अभ्यास द्वारा फरिश्ते रूप का साक्षात्कार कराने वाले निरंतर सहज योगी भव।
जैसे कोई भी वस्त्र धारण करना व न करना अपने हाथ में होता है, ऐसा अनुभव इस शरीर रूपी वस्त्र में हो। जैसे वस्त्र को धारण करके कार्य किया और कार्य पूरा होते वस्त्र से न्यारे हुए, शरीर और आत्मा दोनों का न्यारापन चलते फिरते अनुभव हो, तब कहेंगे निरंतर सहज योगी। ये आज का हमारा विशेष पुरुषार्थ होगा। शरीर और आत्मा दोनों का न्यारापन चलते फिरते अनुभव हो। चलते फिरते में आत्मा न्यारी, ऐसे डिटैच रहने वाले बच्चों द्वारा देखो इसका रिजल्ट देखो, अनेक आत्माओं को फरिश्ते रूप और भविष्य राज्य पद के साक्षात्कार होंगे। अंत में इस युक्ति से, इस सर्विस से ही प्रभाव निकलेगा। तो निरंतर सहजयोगी मतलब चलते फिरते मैं आत्मा अलग, शरीर अलग, मैं दिव्य प्रकाश अलग, शरीर अलग। ये प्रैक्टिस करें, निकले एक, चलो पांच सेकंड के लिए आत्मा शरीर से निकल गई, पांच सेकंड। ज्योतिर को, ज्योति को देखे निकलते हुए, वापस अंदर आई, वापस निकले बाहर, वापस अंदर आई। ओके, फाइव सेकेंड्स हो गए। अच्छा लगा? लगा ना अच्छा? डिटैच होना, शरीर से डिटैच होने की प्रैक्टिस करें, आइडिया से डिटैच, इंप्रेशन से भी डिटैच। स्लोगन है, संगम का एक सेकंड भी व्यर्थ गंवाना अर्थात एक वर्ष गंवाना। संगम का एक सेकंड गंवाना भी व्यर्थ गंवाना अर्थात एक सेकंड गंवाना हुआ। अच्छा, तो ये पुरुषार्थ भी करेंगे आज। आज का अव्यक्त इशारे है बाबा अव्यक्त इशारे। जैसे कोई भी बात सामने आती है तो स्थूल साधन फौरन ध्यान में आ जाते हैं, लेकिन स्थूल साधन होते भी ट्रायल योग बल की ही करनी चाहिए। ऐसे जैसे साइंस की यंत्रों द्वारा दूर का दृश्य सम्मुख अनुभव करते हो, वैसे साइलेंस की शक्ति से भी दूर दूरी समाप्त हो, सामने का अनुभव आप भी करेंगे और अनात्मा अन्य आत्माएं भी करेगी। इसको ही योग बल कहा जाता है।
तो मतलब जैसे बाबा कहते कि बहुत अच्छा है कि साधन होते भी हम ये सोचते हैं ना कि साधन होते भी मैं फोन कर सकती हूँ उस आत्मा को। कभी कभी अपने संकल्पों द्वारा बुलाओ, पॉसिबल। बाबा कहते साधन होते भी साइलेंस का योग बल की प्रैक्टिस करो कई जगह, संकल्प दो उस आत्मा को। सतयुग में कैसे चलेगा सारे means of communication? No email, no WhatsApp, no Telegram, और क्या है, नो फोन। संकल्पों का बल करें, उसके लिए अपनी पुरुषार्थ करना होता है श्रेष्ठ संकल्पों का। वैसे है ही, हमको कभी किसी से मन मुटाव होता है ना तो कंटिन्यूसली संकल्प चल रहे हैं, उस आत्मा के भी चलते जा रहे हैं। As it is we are communicating. आपको इसको पॉजिटिव में चेंज करना है। ओके जी।